2024 का चुनाव चल रहा है और 24 के चुनाव का आज चौथे चरण की वोटिंग भी हो रही, लेकिन पीएम नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार ने एक तरीके से कहे कि पटना में रोड शो किया है और नीतीश कुमार भी पीएम नरेंद्र मोदी के साथ मौजूद थे, लेकिन कहा यह जा रहा है कि tejashwi yadav ने साफ साफ ऐलान कर दिया है कि वो कितना भी रोड शो कर ले, हमारे जॉब शो के आगे वो फेल हो जाएगा, जनता इनको नकार दी है। हमारे साथ इन्हीं मुद्दों को लेकर के बात करने के लिए JDU के नेता हैं डॉक्टर एस के सैनी जी। जिस तरीके से रोड शो आपके नेता कर रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि अब जॉब शो करेंगे, सब कुछ फेल हो जाएगा, आपके नेता फेल हो जाएंगे। अब आप
सबसे पहली बात तो मैं बता दूं आपको, ये जॉब शो की बात और जॉब देने की बात जो कर रहे हैं माननीय श्री tejashwi yadav जी, मैं श्री tejashwi yadav जी से पूछना ये चाह रहा हूं कि इसके पहले भी श्री tejashwi yadav जी उप मुख्यमंत्री रहे हैं। उस उप मुख्यमंत्री के शासनकाल में श्री tejashwi yadav ने कितने लोगों को जॉब दिया? उसके बाद, उसके पहले ले लीजिए, 15 साल शासनकाल के दौरान 90 के से 2005 के दशक में बिहार में कितने लोगों को रोजगार मिला? ये सिर्फ एक फंडा है, परिवारवाद को बढ़ावा देने का एक षड्यंत्र है, जबकि ये बातें श्री मोदी और श्री नीतीश कुमार जी नहीं करते हैं। और सबसे पहली बात, माननीय श्री tejashwi yadav जी जो कह रहे हैं कि जॉब हमने दिया, इससे पहले भी मेरे स्टेटमेंट कई चले हैं। आपको पत्रकार साहब बता दूं, सबसे पहली बात कि जिस समय विजय कुमार चौधरी जिस समय शिक्षा मंत्री हुआ करते थे, ये डाटा जो है उस समय ही तैयार हो गया था रोजगार देने का। तब रही बात रोजगार के मुद्दों पर जो है ये बार बार बोल रहे हैं श्री tejashwi yadav जी, मुख्यमंत्री तो tejashwi yadav जी नहीं न थे। और कोई भी काम जो होता है, कोई भी काम करने की अगर कोई कोशिश करता है तो वो जो है आ, सबसे पहले जो है आ, आ, बिहार का जो मुखिया है उसके जिम्मे रहता है। मंत्रालय देने और लेने का काम मुख्यमंत्री और काम तथा नौकरियां देने और लेने का काम जो है, जब तक माननीय मुख्यमंत्री, चाहे कोई भी राज्य का स्टेट का जो है मुख्यमंत्री हो, वो ऑल इन ऑल होता है। जब तक वो किसी भी काम पर सहमति ना दे तब तक किसी भी तरह की बहाली और मंत्रियों का जो विभाग है वो बिल्कुल नहीं हो सकता संभव।
एक रोकना चाहेंगे इस पर कि जिस तरीके से tejashwi yadav ने कहा कि सत्रह महीने बनाम सत्रह साल की जो बातें हैं, आखिर में उसके पहले नौकरी क्यों नहीं दी? सत्रह साल से तो आ ही रहे, हमने जो सत्रह महीने में कारनामा किया है उस वजह से आप रोड पे आ गए हैं, रोड शो कर रहे हैं, क्योंकि जनता अब आप साथ नहीं देने वाली है।
इस सत्रह महीने से पहले भी माननीय मुख्य उप मुख्यमंत्री श्री tejashwi yadav जो है स्वास्थ्य मंत्री और कौन-कौन मंत्री हुआ करते थे, या इससे पहले भी कई मंत्रालयों का जो है उनके पास जिम्मेदारी थी। अपने मंत्रालय में इससे पहले जो उप मुख्यमंत्री के शासनकाल में कितनी नौकरियां दी है, पत्रकार साहब मैं आपसे पूछना चाहता हूं। ये बिल्कुल हवा है। और आपको मैं बता दूं, तेजस्वी प्रसाद यादव माननीय नेता हैं, आने वाले समय के लोगों ने ये किया है और अपने मुंह मियां मिट्ठू बनने की कोशिश कर रहे हैं मुख्यमंत्री के चेहरे के तौर पर अपने आप को स्थापित करने का, लेकिन ये संभव नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का विजन आपने देखा 2005 के बाद शुरू से और आज तक लोगों को रोजगार परक समाज बनाना, देहाती सुदूर इलाके में आप देखिए बिजली से लेकर के सड़क से लेकर के शिक्षा स्वास्थ्य जितनी भी व्यवस्थाएं हैं ये सारे माननीय मुख्यमंत्री की देन है। 2005 के पहले भी कितनी व्यवस्थाएं हुई थी बिहार में आपने नहीं देखा। मैं किसी से किसी की ईर्ष्या की बात नहीं करता। और माननीय आ, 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 क्या कहते हैं श्री मोदी सभा कर रहे हैं, अगर रोड शो कर रहे हैं तो वो आगामी अपने लोकसभा आ, आ, क्या कहते हैं विधानसभा की भी तैयारी, और निश्चित रूप से ये जान लें, भीड़ देख करके तो अंदाजा हो गया होगा भाई माननीय tejashwi yadav डर के माहौल में पूरे लोग जी रहे हैं, उनके साथ डर के माहौल में जी रहे हैं।
डर के माहौल।
कारण है ना, सरकारें ये जो मुख्यमंत्री के चेहरे की बात करने की कोशिश कर रहे हैं उप मुख्यमंत्री के बाद, उप मुख्यमंत्री की कुर्सी तो गई इनके करनी करने कथनी और करनी के चलते, और ये ये कंडीशन रहा और लालच अगर इन लोगों को घेरे रहा, सब्र अगर नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से जान लीजिए कि कभी मुख्य उप मुख्यमंत्री भी बनने के कतार में कभी नहीं खड़े होंगे।
आप उप मुख्यमंत्री की बात कर रहे हो, वहाँ मुख्यमंत्री की दावेदारी हो रही है कि अब तो गायब हो गए, आपकी पार्टी ही खत्म होगी। कहा जा रहा है कि 24 चुनाव बस इंतजार करिए, पार्टी ही खत्म हो जाएगी, 25 में कोई लड़ाई ही की बात मत करिए आप लोग, जदयू खत्म।
किसकी पार्टी खत्म हो जाएगी पत्रकार साहब आप बताइए। इससे पहले तो आरजेडी लोगों ने, आरजेडी के लोगों ने कहा कि JDU जो है विलय करने जा रहा है और विलय कर लेगा। माननीय मुख्यमंत्री आठवीं बार जो मुख्यमंत्री का जिसको जनता मैंडेट देती है, जिसको जनता मैंडेट देती है, और आपने देखा कल की झलक आपने देखा कि श्री मोदी और माननीय नीतीश कुमार का जो कारवां चला आ, आ, रोड शो में, आप एक चीज बताइए कि चप्पे चप्पे पर घर के ऊपर माने जितनी मंजिलें बिल्डिंग है, लोग जैसे लगता था कि बिल्डिंगें भस जाएंगी लोगों के चलते।
नौवीं बार
तेजस्वी डर गए हैं ना इस बात से भाई।
डर तो आप लोग गए हैं ना, आप लोग रोड शो कर रहे हैं।
जनता का, जनता का कहां से, कहां से आप बताइए ना।
इतने दिनों पहले कभी कोई प्रधानमंत्री रोड शो नहीं किए पटना में, और आपके प्रधानमंत्री रोड
देखिए चुनाव है, चुनाव में हम अपनी पार्टी का या कोई भी चीज जो होता है, कोई भी राजनीति तो यही है, राजनीति इसी को तो कहते हैं। हम, हम कितना मजबूत हैं, हमारे साथ लोग कितने जुड़े हुए हैं, हम अपनी ताकत देखने की कोशिश करते हैं समय समय पर कि कोई भी स्टेट या सेंट्रल की मैं बात करूं, कहीं रैलियां जहां पे, जहां पे भी रैलियां होती है, इसका मतलब आप इस बात को समझिए ना पत्रकार साहब, किसी ने कहा है कि अगर रैलियां तथा अधिकार के लिए अगर रोड पर जिस दिन लोग उतरना बंद कर देंगे, सड़कें सूनी हो जाएगी, समझ लीजिए सड़कें आवारा हो जाएगी। रही बात रोजगार परक समाज बनाना, माननीय मुख्यमंत्री ने अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए मुख्यमंत्री के चेहरे पर बिहार में जो है चुनाव लड़ा जा रहा है और आठवीं बार से मुख्यमंत्री, आप कह रहे हैं कि JDU पार्टी खत्म हो जाएगी, इससे पहले लोग विलय कराने की बात कर रहे थे। माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी को साधारण आदमी समझ रहे हैं क्या? चाहे वो किसी भी पार्टी में, लोग कहते हैं कि पलट जाते हैं, अरे पलट नीतीश कुमार जी कहाँ जाते हैं? मैं आपसे भी कहना चाहता हूं, वो तो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर एकमात्र जो है जनता के समर्थन और जनता की ताकत से उस कुर्सी पर जो है जमे हुए हैं। पलट तो आप रहे हैं, कभी भाग रहे हैं, कभी छोड़ रहे हैं, कभी पकड़ रहे हैं, कभी छोड़ रहे हैं। भाजपा को जरूरत पड़ती है मुख्यमंत्री के यहां जाकर अपनी ताकत जो है लगाते हैं, राजद को जरूरत पड़ती है अपनी ताकत बटोरने की, तो इसी मुख्यमंत्री के साथ तो जुड़ करके अपनी ताकत आप दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री और JDU खत्म और सफाया कैसे हो गया? आप अपनी इज्जत, आप अपनी मर्यादा, आप अपनी कुर्सी जो है इस पार्टी से मिल करके बचाना चाहते हैं और बचाते हैं हमेशा, और कुर्सी का लालच आपको छोड़ नहीं रहा है। और यही कारण है कि आपने लालच में, आपके श्री माननीय लालू प्रसाद यादव ने लालच करके जो है कि जितना जल्दी हो सके मैं अपने बेटे को जो है मुख्यमंत्री बना दूं, उधर राहुल गांधी को भी जो है प्रधानमंत्री बना रहे थे और इधर अपने बेटे को भी मुख्यमंत्री बना रहे थे। माया मिली नराम, लालच में दोनों गए, ठीक है ना, माया मिली नराम। पत्रकार साहब मैं आपको बता दूं, घबराहट में राजनीति है और ये लोग समाजवादियों की पृष्ठभूमि को खत्म कर दिया। माननीय नीतीश कुमार जैसा आदमी आज भी है जो विकास पुरुष हैं, और आपने कल का माननीय श्री मोदी का आगमन और अपनी ताकत बिहार के लोगों ने दिखाई साथ में रह करके, इसलिए इन छोटी-छोटी पार्टियों की कोई आ, आ, मैं तरजीह नहीं देता। और सच ये है कि ये लोग डर गए हैं, पूरी तरह से डर गए हैं कि जिस कुर्सी के चक्कर में हम थे मुख्यमंत्री की कुर्सी से, कुर्सी पे एक मजबूत स्तंभ की तरह आज भी माननीय नीतीश कुमार खड़े हैं और कल भी रहेंगे जब तक जनता का साथ और विश्वास मिलेगा। माननीय मुख्यमंत्री और JDU जनता दल यूनाइटेड चट्टानी एकता के साथ उसके टोटल कार्यकर्ता, चाहे बूथ स्तर का मैनेजमेंट से लेकर के जो है और केंद्रीय कमेटी तक की मैं बात करूं, एक मजबूत पैमाने पर जो है डट करके खड़े हैं लोग।
तो आपने सुना किस तरीके से जदयू के नेता है डॉक्टर एस के सैनी ने साफ साफ कह दिया है कि जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव जो पुत्र मोह में पड़े हैं और ख़त्म तो ये लोग होंगे, और जिस तरीके से लगातार ये चर्चा भी हो रही थी आरजेडी की तरफ से कि जदयू जो है ख़त्म हो जाएगी, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ नीतीश कुमार रोड शो में थे, लेकिन तेजस्वी यादव लगातार जो कह रहे हैं कि हम जॉब शो करेंगे, लेकिन अब ये दो चार जून के बाद ही पता चलेगा कि आखिर में केंद्र की सत्ता में चाबी किसको मिलती है, कौन देश की गद्दी पर बैठता है अब और कौन जॉब शो करता है, क्योंकि जिसकी सरकार बनेगी वही तो जॉब शो करेगा। तो ऐसे ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए insider live देखते रहे।